बोपाल में बीजेपी के नए प्रिदेश काराले का भूमी पूचन हुआ भूमी पूचन के कारेक्टर में बीजेपी राश्टी अध्युष जेपी नडडा और सीम शिवरा सिंग चाहान शामिल हुए करीब सौ करोड की लागत से बनने वाले बीजेपी आफिस को दस मिलजिला का ये होगा और सभी अत्याद होने के सुविधाओं से लेस होगा बीजेपी के नए आफिस का भूमी पूचन हाइटेक होगा बीजेपी का नया कारेले सौ करोड की लागत से बने गा आफिस खुपाल में लगबग 100 करोड रुपे से ज्यादा की लागत से बन रही बीजेपी के नए कारेले का बीजेपी के राश्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़्डा ने भूमी पूजन किया दरसल विधान सभा चुनाव से पहले जरुरतों के मताबिक भारतिय जनता पार्टी ऐसा हाई-टेक आफिस बनवा रही है जहां छट पर हेलिकॉप्टर उतर सकेगा इसके लावा भी ऐसा माना जा रहा है कि ये आफिस कई सो विधाओं से लेस होगा खबरों के मताबिक बीजेपी का नया उफिस दस मनजिला होगा जो करीब पचास हजार वर्ग फीट में बनाय जाएगा इसकी संभावित लागत सौ से टेर्ट सो करोर हो सकती है इस भवन को इस तरह से बनाय जा रहा है कि इसमें एक साथ बारा सो लोग बैठ सकते हैं रक्षत करने का भी संदेश देगी वहीं बिजली बचाने के लिए यहां सोरल रूफिंग भी लगाए जाएंगे जससे सौर उजा से बिजली बनाई जा सके नए भवन के बेस्मेट में पार्किंग की व्यवस्ता की गई है इस दफ्तर में पंडिदीन दियालुपाद्याय कुशबाव ठाकरे राजमाता विजिया राजे सिंधिया की प्रतिमाए स्थापित होंगी इससे पहले बीजेपी का मौझूदा दफ्तर साल 1991 बनाए गया था जो बदलते वक्त के साथ चोटा हो गया था जिसके बाद अब भुपाल में बीजेपी नया और बड़ा हाइटेक आफिस बनवा रही है टीम न्यूज स्टेट